नमस्कार दोस्तों स्वागता आप सभी का फास्टी स्टडी पलानर यूटूब चैनल पर साथ यो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि उत्तर प्रदेश लोग से वायोग ने अपना ओफीसियल एक्जाम कलंडर जारी कर दिया है आज 10 जून 2021 को जिसमें 14 परिक्साओं की एक्जाम डेट बताई गई है जिसमें सिंक कुछ मुक्च परिक्सा है जैसे एगरि कल्चर सर्विस जी आई सी लेक्चरर बीचेसस ौजारीकिस ऊरोएरो 2 earliest देगे इन सभी परिक्साओं की परिक्सा तीथी प्रारंबिक परिक्सा की और मुख्य परिक्सा की हम एक्जाम कलंडर के माध्यम से देखेंगे देखें ये एक्जाम कलंडर है आज 10 जून 2021 को जो भी जारी किया है उत्तर प्रदेश लोख सिवा योगने सरवसाधरन को सूचित किया जाता है कि देखें 15 जन्वरी 2021 द्वर्व वर्ष 2021 में आयुजित की जाने वाली परिक्साओं का वार्ची कलंडर जारी किया गया था जो 15 जन्वरी को किया गया था उसे कैंसिल करके अब ये जारी किया गया है कोविड नैंटीन के कारण मार्च के उपरांत आयोजित की जाने वाली परिक्साय प्रभावित हुई हैं अत्या संसोधित परिक्सा कलेंडर नीमनवत है सबसे पहली जो आपकी परिक्सा होगी वो यूनानी चिकित्सक चिकित्सा दीकारी स्क्रीनिंग परिक्सा तो हजार यानि 25 जुलाई को इसके बाद समलित राज्यक किर्शी सेवा प्रारंबिक परिक्सा यानि एग्री कल्चर सर्विस की जो ये मेन एकजाम है देखे जो पॉपुलर एकजाम है उन पर मैं टिक करता जाओंगा इसकी परिक्सा एक अगस्त दोजार इकीस को होगी इसके बाद परवक्ता जी आईसी लेक्चरर यानि पुरूस और महिला राज्यके इंटर कोलीज की परिक्सा 19 सितंबर को होगी इसके बाद सबसे प्रारंबिक परिक्सा 24 अक्टूबर को है तो लगवग कई महीनों का समय है PCS की तयारी करने के लिए संभागय निरिक्सक प्रावर्दिक परिक्सा 2020 ये 21 नवंबर को होगी समलित राज्यक किर्शी सेवा मुख्य परिक्सा ये जो एगरिकल्चर सर्विस थी इसका मेंस एक्जाम वो 26 नवंबर को होगा आरो ए आरो देखें ये दो एक्जाम के लिए ही मैं परिक्सा कलेंडर बना रहा हूं PCS और आरो ए आरो ए आरो की जो प्रारंबित परिक्सा है वो एक अगस्त की बजाए अब पांच दिसंबर को होगी इसके अलावा जी आईसी लेक्चरर का जो मुख्य परिक्सा है वो 19 दिसंबर को परदानाचारियस रेनी टू इसकी जो परिक्सा है वो नो जन्वरी को होगी 2022 में समलित राज्य परवर अधिनस्ते यानि PCS मुख्य परिक्सा 28 जन्वरी को होगी सहायक वन संग्रक्सक ACF आरफो की मुख्य परिक्सा होगी 7 मार्च को 2022 में परवक्ता GIC लेक्ष्णर की होगी 3 अप्रेल को और ROARO की मुख्य परिक्सा होगी 10 अप्रेल को और ये संसोधित परिक्सा कलंडर है इसकी तितियों में विशेश परिस्तितियों में परिवर्तन भी किया जा सकता है जैसा कि आपको पता होगा कि COVID-19 की तीसरी लहर भी आएगी तो हो सकता है कि इनकी कुछ परिक्साओं में परिवर्तन हो जाए लेकिन ये जो उपर वाली सभी परिक्सा हैं ये अपने तैसमय पर हो अब होने वाली हैं तो ये तो अपने तैसमय पर होगी जैसे कि GIC Lecturer की और ये Agriculture Service PCSRO यहां तक अपने तैसमय पर हो जाएंगी परिक्साओं इसके बाद की परिक्सा हो सकता है उनमें कुछ फेर बदल हो जाए तो धन्यवाद दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल Fast Study Planner को Like, Share और Subscribe करें धन्यवाद दोस् कर दो हमारे चारे बाद को